सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना ने केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को पत्र लिखकर समर्थन मूल्य पर होने वाली फसल खरीद का सभी किसानों को लाभ देने की मांग की है। आंजना ने कहा कि केंद्र सरकार इस संबंध में नीति बनाए जिससे कि समर्थन मूल्य की खरीद में प्रत्येक किसान से एक निश्चित मात्रा में उपज की खरीद हो। आंजना ने यह भी बताया कि समर्थन मूल्य खरीद में किसी भी राज्य की उपज का 25 प्रतिशत ही खरीदा जाता है। केंद्र सरकार के इस नियम से 10 से 20 प्रतिशत किसान ही अपनी उपज एमएसपी पर बेच पाते हैं। ऐसे में किसानों का बड़ा वर्ग बाजार में औने पौने दाम पर फसल बेचने के लिए मजबूर हो जाता है और उसकी आय में बढ़ोतरी नहीं हो पाती। ऐसे में केंद्र सरकार को एमएसपी का लाभ सभी किसानों को मिले, इसके लिए शीघ्र ही कोई कदम उठाना चाहिए।